शादी के बाद पहली बार अगर आप हरतालिका तीज का व्रत करने जा रही हैं तो आपको कौन से नियमों का पालन करना होगा, व्रत किस प्रकार से आपको रखना है, कैसे करना है, हम आपको विधिवत बताएंगे। आप सभी हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भादो महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को हरतालिका तीज का व्रत होता है। शादी के बाद आपकी पहली तीज है तो आप ये वीडियो पूरा देखिए, ध्यान से देखिए। पूजा सामग्री क्या लानी है आपको वो भी हम बताने जा रहे हैं दोस्तों। हरतालिका तीज के दिन गौरी शंकर की पूजा आराधना की जाती है। यह व्रत हस्त नक्षत्र में होता है और इसे विवाहित ही नहीं बल्कि कुंवारी कन्याएं भी करती हैं। अखंड सौभाग्य के लिए ये व्रत बेहद खास होता है। हरतालिका तीज निर्जला व्रत होता है और ये कठिन व्रत में माना जाता है। नई नवेली दुल्हन के लिए इस व्रत को करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है कि इस, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पानी भी नहीं पिया जाता है और रात को सोया नहीं जाता है, जिस वजह से ये व्रत काफ़ी कठिन होता है। तो जो नई नई दुल्हन है उनके लिए थोड़ा कठिन हो सकता है, लेकिन अगर आप श्रद्धा भाव से ये व्रत करती हैं तो इसका फल भी आपको बहुत अच्छा मिलता है। हरतालिका तीज पर अपने सास को या अपने से बड़ी जो महिला हैं उनके लिए सुहाग का सामान लाया जाता है, सुहाग का पिटारा उनको दिया जाता है, दान दिया जाता है। नई नवेली दुल्हन के लिए व्रत के नियम और विधि जानना जरूरी होता है क्योंकि ये व्रत काफ़ी ज़्यादा फलदायी है। तो नियम में आपको बिल्कुल भी कोई गड़बड़ी नहीं करनी है। आपको गीली काली मिट्टी या बालू ले आनी है। इससे भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा बनाई जाती है। इसके अलावा बेलपत्र, समी पत्र, केले का पत्ता, धतूरे का फल, फूल, आक का फूल, तुलसी, मंजरी, जनेऊ, नाड़ा, वस्त्र, फल एवं फूल पत्ते लाए जाते हैं। माता पार्वती के लिए सुहाग का पूरा सामान लाया जाता है, जिसमें मेहंदी, चूड़ी, बिछिया, काजल, बिंदी, कुमकुम, सिंदूर, कंघी, महावर, मेहंदी, जो भी श्रृंगार का सामान होता है ये सारा लाया जाता है। इसके बाद श्रीफल, कलश, अबीर, चंदन, घी, तेल, कपूर, कुमकुम, दीपक, घी, दही, शक्कर, दूध, शहद, पंचामृत के लिए भी आप ला कर रख लीजिए दोस्तों। हरतालिका तीज की पूजा विधि क्या है, मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई है। इसके अलावा भी हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं कि सबसे पहले आप उठ जाइए और अपने घर की साफ सफाई करिए। साफ सफाई करने के बाद नहाना धोना करके साफ वस्त्र पहन लीजिए। हरतालिका पूजन प्रदोष काल में ही करना चाहिए, यानी दिन रात वाली जो गोधूली होती है, गोधूली बेला में ही पूजा होती है। तीज के दिन शाम को फिर से स्नान करना होता है और नए कपड़े पहनने रहते हैं। इसके बाद माता पार्वती और भगवान शिव की मिट्टी की प्रतिमा बनाकर विधि विधान से पूजा करनी होती है। याद रखें कि गणेश जी की प्रतिमा बनाना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है।
इसके बाद सुहाग और श्रृंगार का पूरा सामान सजाकर माता को अर्पित करें। भगवान शिव को भी वस्त्र दें। पूजा खत्म होने पर धोती तथा अंगोछा चढ़ाएं और इसके बाद सुहाग का सामान और शिव जी के वस्त्र भी ब्राह्मणों को दान में दे देना चाहिए। अब माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा करने के बाद हरतालिका व्रत की कथा सुने। कथा का वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा। दोस्तों, गणेश जी की आरती आपको सबसे पहले करनी है। शिव जी और माता पार्वती की आरती भी आपको करनी है। भगवान की परिक्रमा करें और रात में जगराता करें और तीज के गीत भी गाए जाते हैं क्योंकि रात भर जगरा जगराता किया जाता है। सुबह पूजा के बाद माता पार्वती को सिंदूर चढ़ाएं, ककड़ी हलवे का भोग लगाएं और फिर इसी ककड़ी को खाकर अपना व्रत खोल लें। तीज पर नवविवाहितों को अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए, खासकर अपनी सास या सास के समान जो भी माताएं हैं उनका आशीर्वाद लें, जिठानी है या जो भी बड़े हैं उम्र में उनका आशीर्वाद लेना बहुत ज़रूरी होता है। इससे भगवान शिव और माता पार्वती प्रसन्न होते हैं और आपको आपके व्रत का फल जरूर देते हैं। दोस्तों, तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।